हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे। मेरा नाम है sunil adhikari. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। आज के वीडियो में दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देखने वाले हैं चैप्टर सेकंड के ही, टाइप ऑफ partnership firms और type of partners, type of partners दोनों ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। चलिए सबसे पहले हम हमेशा की तरह एक सुंदर सा पेन आपके लिए सेलेक्ट कर लेते हैं, हमेशा की तरह रेड करेंगे हम। चलिए types of partners, partnership firms पहले डिस्कस कर रहे हैं। देखिए यहां पर अलग-अलग टाइप के बेसिस पर partnership firms को डिफाइन करा गया है। सबसे पहली है on the basis of time duration, कितने साल के लिए आप partnership firms बनाते हो उसके बेसिस पर भी partnership firm को हम क्लासिफाई करते हैं। ड्यूरेशन के बेसिस पे बच्चों यहां पर हमारी दो तीन partnership firms हैं, देखते हैं। सबसे पहली है पार्टनरशिप एट will. Will मतलब होता है आपकी इच्छा, ठीक है। कैसे? This type of partnership exist at the will of the partner, मतलब पार्टनर अपनी मर्जी से ये पार्टनरशिप को बनाता है and comes to an end whenever partners desire so. मतलब दो पार्टनर्स मिले और उन्होंने कहा कि यार हम पार्टनरशिप करते हैं किसी भी काम के लिए, पांच साल के लिए, दस साल के लिए, पंद्रह साल के लिए। जब भी ये ड्यूरेशन कंप्लीट होता है या फिर जब भी उनको लगता है कि यार ये बिजनेस हमें ठीक से नहीं चल रहा है, हमें ये बिजनेस बंद कर देना चाहिए, तो अपनी मर्जी से स्टार्ट करते हैं, अपनी मर्जी से बंद कर लेते हैं, right. That is called partnership at will. जब पार्टनर्स कोई भी बिजनेस को, कोई भी partnership firm को अपनी मर्जी से स्टार्ट करें, है ना, और अपनी मर्जी से ही एंड कर दें, पार्टनरशिप एट will. Simple हो रहा है। चलिए फिक्स्ड पीरियड पार्टनरशिप, नाम से पता लग रहा है एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए जब हम कोई भी पार्टनरशिप को फॉर्म करते हैं, that is called fixed period partnership. The partnership is formed for a specific fixed period, ये फिक्स है ना, फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम से three years, five years is known as fixed period partnership. दो पार्टनर्स मिलके बोलते हैं कि यार हमें पांच साल के लिए, दस साल के लिए या फिर पंद्रह साल के लिए हमें क्या करनी है, पार्टनरशिप फर्म करनी है या स्टार्ट करनी है, चलो हम करते हैं। जैसे ही ये ड्यूरेशन कंप्लीट होगा, पहले वाले में क्या था, स्टार्ट और एंड कभी भी कर दो, लेकिन यहाँ पर जितने टाइम के लिए, दो साल है, पांच साल है, दस साल है, जितने ड्यूरेशन के लिए पार्टनरशिप बनाई गई है उतने ड्यूरेशन के बाद होने के बाद वो अपने आप ही पार्टनरशिप डिसॉल्व हो जाती है। यस और नो। थर्ड है पार्टनरशिप, पर्टिकुलर पार्टनरशिप बोलते हैं इसको, राइट, पर्टिकुलर पार्टनरशिप। अब यह देखिए, the partnership which is formed to carry a particular venture, venture मतलब बिजनेस या कोई भी एक्टिविटी, एक ऐसी partnership firm जो कि एक स्पेसिफिक एक्टिविटी को फुलफिल या पूरा करने के लिए बनाई गई है, उसको हम पर्टिकुलर पार्टनरशिप बोलते हैं। जैसे कि दो पार्टनर्स ने मिलकर सोचा कि या एक पार्टनर को एक ब्रिज बनाना था, डैम बनाना था, रोड बनानी थी, एक घर को कंस्ट्रक्शन करना था, तो वो दूसरे पार्टनर के पास गया, उसने बोला कि यार मुझे ये ब्रिज बनाना है, मैं चाहता हूँ तू मुझे पार्टनर कर या मेरे साथ पार्टनरशिप कर इस ब्रिज को बनाने में। जैसे ही ये ब्रिज, ये रोड, ये घर, कोई भी चीज कंप्लीट होती है, हमारा कॉन्ट्रैक्ट वहीं पर कंप्लीट हो जाएगा, राइट। तो पर्टिकुलर पार्टनरशिप मतलब एक पर्टिकुलर वेंचर, एक एक्टिविटी, एक बिजनेस को पूरा करने के लिए, एक्टिविटी को फुलफिल होने तक वो पार्टनरशिप रहती है। As soon as the particular project और the task get completed, the partnership get dissolve, वो वहां पर खत्म हो जाती है। यस और नो, क्लियर हो रहा है? चलिए, तो ड्यूरेशन के अंदर मतलब पार्टनरशिप जो ड्यूरेशन के अंदर में कितनी थी बच्चों, तीन तरह की थी, विल, फिक्स्ड पीरियड और हमारी पर्टिकुलर पार्टनरशिप। क्लियर हो रहा है? अब दूसरा टाइप आता है पार्टनरशिप में ही, types of partnership firms में ही, लाइबिलिटी के बेसिस पर। पहला क्या था? टाइम के बेसिस पर, ड्यूरेशन के बेसिस पर। नेक्स्ट क्या है? लाइबिलिटी के बेसिस पर। यहां पर देखिए general partnership, the partnership in which liability of all the members is unlimited. Normal सी बात है, जनरल मतलब जितनी भी जनरल पार्टनरशिप होती है, नॉर्मल पार्टनरशिप होती है, जितनी भी नॉर्मल partnership firm होती है, वहां पर लाइबिलिटी क्या रहती है, सारे मेंबर्स के अनलिमिटेड रहती है। लॉस होने पर सारे इक्वली कंट्रीब्यूट करते हैं, प्लस अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेच कर भी उनको जो डेप्ट वगैरह होता है वो फुलफिल करना पड़ता है, चुकाना पड़ता है। यहां पर देखिए दो सेकेंड टाइप की जो है वो लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप है, ये नई चीज है, इसको हम एलएलपी भी बोलते हैं, नया एक्ट के थ्रू ये लॉन्च करी गई थी। यहां पर होता क्या है, देखिए यहां पर the partnership firm in which liability of all the partner except one partner is limited to the extent of their share in the partnership firm is known as limited partnership. Limited partnership में क्या होता है, जितने भी आपके पास पार्टनर हैं, दो से लेकर पचास तक जितने भी आपके पास पार्टनर हैं, उनमें से किसी ना किसी एक की लाइबिलिटी जो होगी वो लिमिटेड रहेगी। लिमिटेड मतलब जितना पैसा वो बिजनेस में लगाएगा, लॉस होने पर सिर्फ उतना ही पैसा उसको कंट्रीब्यूट करना है, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी को छेड़ा नहीं जाएगा डेप्ट पे करते वक्त। जितने भी पार्टनर हैं, चाहे दो हो, पांच हो, दस हो, पचास तक कितने भी पार्टनर्स हो सकते हैं, उनमें से अगर एक की भी लाइबिलिटी लिमिटेड है तो वो लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप कहलाई जाएगी, जिसमें जिस पार्टनर की भी लाइबिलिटी लिमिटेड रहेगी उसको डेप्ट फुलफिल करते वक्त अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेचने की जरूरत नहीं है। यस और नो, क्लियर हो रहा है? चलिए आगे बढ़ें। आगे है types of partner, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमने ऊपर दो टॉपिक देख लिए हैं, मतलब टाइप ऑफ partnership firms देख ली है। पहला था विल, तीन कैटेगरी थी उसकी। दूसरा था लाइबिलिटी, जिसकी दो कैटेगरी थी, जनरल और लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप। सिंपल हो रहा है, बहुत ही सिंपल दोनों कॉन्सेप्ट हैं। टाइप of partners, यहां पर मजा आएगा। देखिए पहला है एक्टिव पार्टनर, ठीक है। एक्टिव पार्टनर नाम से पता लग रहा है बहुत एक्टिव है, हर काम में पार्ट लेता है, ऑफिस जाता है, मीटिंग में पार्ट लेता है, प्रॉफिट मिलेगा, लॉस में भी इक्वल शेयर करेगा, right. The active partner participates in the management of the firm, management में पार्टिसिपेट करता है, लाइबिलिटी जिसकी अनलिमिटेड है, कैपिटल भी कंट्रीब्यूट करता है और प्रॉफिट एंड लॉस में उसको शेयर मिलता है। एक नॉर्मल पार्टनर है हमारा एक्टिव पार्टनर जो कि एक्टिवली कंपनी में पार्टिसिपेट करता है। देन कम स्लीपिंग और डॉर्मेंट पार्टनर। स्लीप या फिर डॉर्मेंट पार्टनर इसको बोलते हैं, नाम से पता लग रहा है कि यार थोड़ा सा सुस्ती है ये। सुस्ती क्यों है? The partner who does not participate in the management, कभी जाता है कभी नहीं जाता, है ना। तो यहाँ पर क्या है, ऑफिस जाता है नहीं जाता, कभी मन करता है तो चले जाता है, नहीं तो नहीं जाता, उसको हम बोलते हैं स्लीपिंग पार्टनर। ठीक है। The participate, the partner who does not participate in the management of the firm, और सारी चीजें सब करता है, ठीक है, लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड है, कैपिटल भी कंट्रीब्यूट करता है, प्रॉफिट एंड लॉस में भी शेयर मिलेगा, लेकिन क्या है, एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करता। सीक्रेट पार्टनर, देखिए सीक्रेट पार्टनर कौन है, उसकी जो आइडेंटिटी है ना वो सीक्रेट है। कैसे? द वन हु एसोसिएशन और relation with the firm is not known to the outsider. Partners जितने भी हैं ना उनको पता है कि यार ये हमारे साथ पार्टनर है, लेकिन बाहर वालों को नहीं पता यार कि ये इस फर्म में पार्टनर है। सीक्रेट पार्टनर, किसी भी वजह से जब हमने किसी भी पर्सन को सीक्रेट पार्टनर बनाया है तो हम आउटसाइडर्स को इन्फॉर्म नहीं करते हैं, उनको नहीं बताते कि ये पार्टनर्स है, लेकिन सारी फॉर्मेलिटी वो करता है, वो पार्टिसिपेट भी करता है, कंट्रीब्यूट भी करता है, लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड है, सारी चीजें करता है, लेकिन बस आउटसाइडर्स को हमने नहीं बता रखा कि वो हमारा पार्ट है partnership firm में। नॉमिनल पार्टनर, देखिए ये इंटरेस्टिंग है, सबसे इंटरेस्टिंग है, सबसे इंपॉर्टेंट है nominal partner. The nominal partner are not the real partner of the firm. ये रियल पार्टनर होते ही नहीं है। चार पार्टनर्स हैं, उनमें से चारों में से ये बंदा नहीं है, नॉमिनल नहीं है, फिर कौन है ये? They only lend his और her name for the reputation for the benefit of the firm. ये सिर्फ अपना नाम कंपनी के बेनिफिट के लिए दे देते हैं। जैसे देखते हैं ना आप सेलिब्रिटीज वगैरह ऐड करते हैं तो क्या वो उनका ही प्रोडक्ट है? नहीं है ना, वो सिर्फ अपना नाम दे रहे हैं, अपना ब्रांडिंग दे रहे हैं, अपनी रेपुटेशन दे रहे हैं कि भाई मैं ये ऐड कर रहा हूं तो मेरी रेपुटेशन के बेसिस पर आप इस कंपनी के साथ जुड़िए, आप इस कंपनी का प्रोडक्ट को यूज करिए। सेम है, आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, they only lend his और her name and reputation for the benefit of the firm. अब दोनों को बेनिफिट हो रहा है, जो सेलिब्रिटी ऐड कर रहा है उसको पैसे मिल रहे हैं, और जो कंपनी है उसको क्या बेनिफिट हो रहा है? कंपनी को ये बेनिफिट हो रहा है कि सेलिब्रिटी के रेपुटेशन के बेसिस पर उनका प्रोडक्ट बिक रहा है। समझ में आ रहा है? तो ये डबल बेनिफिट होता है फर्म को। अब नॉमिनल के दो टाइप है, ये अच्छे से समझिएगा। नॉमिनल के पहला है नॉमिनल पार्टनर बाय एस्टॉपल, समझिएगा अच्छे से, nominal partner by estoppel, nominal का ही पार्ट है, मतलब ये पार्टनर नहीं है किसी भी तरीके से, लेकिन the person who accept that he is a partner in the partnership firm by his own words और कंडक्ट। ये ओन वर्ड्स और कंडक्ट को अच्छे से समझिएगा।
is known as nominal partner. ठीक है, अ, तीन पार्टनर्स थे, उन्होंने मीटिंग करी किसी आउटसाइडर के साथ, किसी के साथ इन्वेस्टमेंट करना होगा या कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी। ठीक है, उस मीटिंग में तीन पार्टनर हैं, उस मीटिंग में एक बंदा भी गया, एक और बंदा है जो कि नॉमिनल पार्टनर है। ठीक है, उस मीटिंग में गया और एक्टिवली बोल रहा है, वहाँ जाके बोल रहा है कि भाई मैं भी इस Partnership firm का पार्ट हूँ, मतलब ये तीन के साथ मैं भी चार जनों की हमारी Partnership firm है, खुद ही बोल रहा है, है नहीं लेकिन खुद ही बोल रहा है। Who accept that he is a partner in the partnership firm by his own words or conduct. या तो दिखा ऐसे रहा है कि भाई मैं भी इस Partnership firm का पार्ट हूँ, हम चार पार्टनर हैं, तीन ही हैं, एक्चुअल में तीन ही हैं, लेकिन दिखा ऐसा रहा है कि भाई मैं भी इस Partnership firm का पार्ट हूँ, आ, वो भी उनके साथ ही जाके बैठ रहा है। तो कहीं ना कहीं अपने कंडक्ट से, अपने वर्ड से इस जो थर्ड पर्सन है, ये जो मीटिंग वाले बंदे हैं, इनको ये शो कर रहा है कि यार मैं भी इनका मीटिंग का पार्ट, मैं भी इनकी Partnership firm का पार्ट हूँ, इसलिए मेरे साथ भी तुम मीटिंग करो, है ना। दिखावा ऐसा कर रहा है कि भाई एक्चुअल में ये है नहीं, लेकिन ये दिखावा कर रहा है कि भाई तीन नहीं हम चार पार्टनर्स हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, इस टाइप के पार्टनर को, इस बंदे को, एक जो बंदा है इसको हम बोलते हैं नॉमिनल पार्टनर। अगर लॉस होता है तो ये पूरी तरीके से लाइबल होगा मीटिंग वालों, मतलब मीटिंग वाले जो भी बंदे हैं उनको लॉस पे करने में, क्योंकि इक्वली कंट्रीब्यूट करते हैं लॉस होने पर। अगर एक Partnership firm इन्होंने एक डील कर ली किसी के भी साथ, और ये तो उछल उछल के बोल रहा था कि भाई मैं तो इस Partnership firm का पार्ट हूँ, तो लॉस होने पर ये बोलेगा कि भाई तीन नहीं अब चार, तू भी देगा मुझे आ, क्या एक हिस्सा लॉस का, तो ये बिल्कुल लाइबल होगा लेने के लिए। क्लियर हो रहा है, क्योंकि ये खुद ही बोल रहा था। अच्छा, nominal partner by holding out, ये नेक्स्ट टाइप है, ये भी बिल्कुल सिमिलर है, थोड़ा सा अलग है। क्या देखिए, the partner who does not call himself as a partner in the firm but who does not object when other call him. Same example लेते हैं, तीन ये बंदे थे, इसके साथ ये एक नॉमिनल पार्टनर है और ये हमारे मीटिंग वाले बंदे हैं। ठीक है, अब ये क्या कर रहा है, पहली एग्जाम्पल में, इस एग्जाम्पल में क्या था, इस वाले एग्जाम्पल में ये खुद उछल उछल के बोल रहा था कि भाई मैं भी अपने एक्शन से शो कर रहा था, या उछल उछल के खुद बोल रहा था कि भैया मैं भी इनके साथ मिला हुआ हूँ। लेकिन इस केस में क्या हो रहा है, होल्डिंग आउट में ये बिल्कुल चुप है, साइलेंट है, बिल्कुल चुप है, राइट। लेकिन ये खुद, ये तीनों जने अपने कंडक्ट से कहीं ना कहीं ये शो करवा रहे हैं इस मीटिंग वालों को, है ना, इस मीटिंग वाले को ये शो करा रहे हैं कि ये भी हमारे साथ है। बात चल रही थी और बोल दिया कि यार ये बंदा भी हमारे साथ है, ये भी हमारा पार्टनर है, तो इसने कुछ नहीं कहा, ऑब्जेक्ट नहीं करा। भाई एक्चुअल में तो ये है नहीं ना, मना कर सकता है लेकिन इसने मना नहीं करा।
When others call him as a partner in the partnership, देखो but who does not object, मतलब ऑब्जेक्ट नहीं कर रहा कि भाई ये तीन बोल रहे हैं कि भाई ये भी हमारे साथ partnership firm का हिस्सा है तो इसको मना कर देना चाहिए, लेकिन ये मना नहीं कर रहा। ये जो नॉमिनल पार्टनर है वो मना नहीं कर रहा, बोल रहा है कुछ नहीं बोल रहा, वो कुछ नहीं बोल रहा है ना, तो इसको हम बोलेंगे होल्डिंग आउट। अब इस केस में भी अगर लॉस होता है तो ये मीटिंग वाले इससे भी, ये जो नॉमिनल पार्टनर है इससे भी लॉस लेंगे। दोनों में ये जो नॉमिनल पार्टनर बाय स्टॉपल है, होल्डिंग आउट है, बच नहीं पाएंगे, क्योंकि दोनों में गलती दोनों की है ना। मीटिंग वाले की थोड़ी गलती है, पहले केस में तो वो खुद ही उछल के बोल रहा था, और दूसरे केस में क्या है, ये तीन जो पार्टनर है इन्होंने भी इसको अपना पार्ट बना लिया और इसने भी कुछ नहीं कहा। पहले केस में कैसे बच सकता है वो, ज्यादा उछले ना। दूसरे केस में कैसे बच सकता है, जब ये तीन बता रहे थे कि भाई ये भी पार्टनर है तब मना कर दो, तब उस केसेस में ये लॉसेस का पार्ट नहीं होगा। लेकिन इन जनरल केसेस में स्टॉपल में और होल्डिंग आउट में ये लॉसेस में कंट्रीब्यूट करेगा। क्लियर हो पा रहा है बच्चों, है ना? इतना ही रखते हैं इस वीडियो को। आई होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट जो हमारा, अ, वीडियो रहेगा वो partnership firm के ऊपर रहेगा, फॉर्मेशन के ऊपर, रजिस्ट्रेशन के ऊपर पूरा मैं समझाने वाला हूं, तो वो वीडियो अच्छे से देखिएगा। आई होप सो ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। बच्चा टाइप ऑफ पार्टनर में नॉमिनल पार्टनर बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी डायरेक्टली पूछा जाता है नॉमिनल पार्टनर में स्टॉपल या होल्डिंग आउट समझाओ, तो आप एग्जाम्पल देखकर भी बता सकते हो और ये डेफिनेशन लिखकर भी बता सकते हो। क्लियर हो पा रहा है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. Notes के लिए आप डिमांड कर रहे थे, डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स मिल जाएंगे, वहां से आप फुल सिलेबस के नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो, राइट। चलिए, थैंक यू सो मच।